जय हिंद, नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC CHSL 2023 की ऑफिशियल एग्ज़ाम डेट को लेकर के। अगर आप लोगों ने SSC CHSL 2023 में फॉर्म को अप्लाई किया है और आप इसका एग्ज़ाम देने वाले हैं तो आप लोग इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए बिल्कुल एंड तक अवश्य देखना। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे कहना चाहता हूँ कि चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं हम इस वीडियो में SSC CHSL 2023 के एग्ज़ाम डेट को लेकर के। जैसा कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, staff selection commission tentative calendar of examination for the year 2023 and 24। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा सबसे पहले नंबर पर SSC जीडी 2023 की एग्ज़ाम डेट। यहाँ पे आप देखेंगे जनवरी से फरवरी के बीच में आपका एग्ज़ाम है, जो कि इस समय एग्ज़ाम जो है कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे हम बात करेंगे SSC CHSL की, जो कि सेकंड नंबर पॉइंट पे दिया गया है। टीयर वन आपने फॉर्म अप्लाई करने की डेट और ये है लास्ट डेट अप्लाई करने की, और यहाँ पे ये है एग्ज़ाम डेट मार्च 2023। जो SSC का जो जीडी का एग्ज़ाम है बिल्कुल आधी जनवरी से लेकर के आधी फरवरी के बीच में कंप्लीट हो जाएगा। बात करेंगे यहाँ पे जो SSC CHSL का एग्ज़ाम डेट है, क्या मार्च में आपका एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा? तो मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि आपका एग्ज़ाम मार्च में 15 मार्च के आसपास एग्ज़ाम लिया जाएगा। कह सकते हैं कि अगर होली, जैसा कि आपको बताया कि 8 तारीख को है, 8 मार्च को है, 7 या 8 को, तो 9 या 10 से आपका एग्ज़ाम 100% स्टार्ट हो जाएगा अगर पहले से नहीं होता है। हो सकता है पहले से, लेकिन लगभग मिड के आसपास आपका एग्ज़ाम होगा, मिड मार्च के आसपास जो है आपका एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा। तो यही एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन देनी थी आप लोगों को, ताकि आपको पता चल सके कि आपकी एग्ज़ाम डेट क्या है। ऑफिशियल एग्ज़ाम डेट नहीं आई है, पर यह मंथ ऑफिशियल है, इसी महीने में आपका एग्ज़ाम भी होगा। जैसे ही ऑफिशियल एग्ज़ाम डेट आती है हम आपको वीडियो के माध्यम से अपडेट कर देंगे। ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस अवश्य कर लीजिएगा, ताकि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। Thank you.